हेलो स्टूडेंट, आज की क्लास में मैं आपको संयोजन के सिद्धांत के अंतर्गत ही संयोग के बारे में बताने जा रही हूँ, जो कि संयोजन का बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्धांत है संयोग। ठीक है, संयोग को एकता भी कहते हैं और इसे इंग्लिश में यूनिटी कहते हैं। ठीक है, इससे पहले वाली क्लास में मैंने आपको संयोजन के बारे में बताया था और ये भी बताया था कि संयोजन के कितने सिद्धांत होते हैं। तो अब हम लोग एक एक करके उनके बारे में पढ़ेंगे। आज हम लोग संयोग के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं संयोग के बारे में पढ़ना। संयोग, संयोग का हम लोग अर्थ पढ़ेंगे कि क्या है संयोग का अर्थ। संयोग का अर्थ है कि चित्र संयोजन के विभिन्न तत्वों, चित्र संयोजन के जो आपके तत्व हैं, रेखा, रंग, रूप, तान, पोत, ठीक है, यही है। तत्वों में अनुभूत एकता, सामान्यता तथा एक प्रकार का संबंध जो समस्त संयोजन को एकता के सूत्र में पिरोए रहता है। चित्र के विभिन्न तत्वों के इस तर्कसंगत संबंध को संयोग कहते हैं। यानी कि आपने एक गर्ल का फिगर बनाया, ठीक है, कोई भी गर्ल हो, ठीक है, तो उसमें आपने काफ़ी सारी चीज़ों का समावेश किया, कला के तत्वों के, रेखा का भी समावेश है उसमें, वर्ण का भी समावेश है, ठीक है, और आपके उसमें कला के जो जो संयोजन के सिद्धांत हैं उनका भी समावेश है। मान लीजिए ये सिद्धांत और तत्व में जरा सी गड़बड़ी आ जाती है, जरा सा ऊपर नीचे हो जाता है, ठीक है, तो ये एक पूर्ण रूप से समुचित नहीं दिखाई देगा। तो इसलिए चित्र में संयोजन के सिद्धांत और तत्वों का होना जरूरी है। ये एक संयोग के द्वारा ही बनता है। ठीक है, अगर चित्र में संयोग नहीं है तब भी चित्र पूर्ण रूप से सज्जित नहीं हो सकता है। जो आपने गर्ल का फिगर बनाया है उसमें आपने आईज एकदम स्ट्रेट में बनाई है, बराबर, ठीक है, नोज भी एकदम बराबर बनाई है, लिप्स भी बराबर बनाई है। मान लीजिए आपने फेस ज़्यादा बड़ा कर दिया, फेस ज़्यादा बड़ा कर दिया तो उसका एक रूप ठीक से नहीं दिखाई देगा। बॉडी इसकी छोटी है और उसका फेस बड़ा है तो ठीक से नहीं दिखाई देगा। तो ये संयोग की कमी के कारण होगा। इसलिए चित्र में संयोग का भी होना बहुत ज़रूरी है। संयोग जब तक नहीं होगा तब तक हमारा जो चित्र है वो एक निश्चित फॉर्म पर नहीं दिखाई देगा। जो इसका निश्चित रूप है, आकार, तो उसमें नहीं दिखाई देगा। ठीक है, अभी मैं आपको कुछ कंपोजिशन स्टिल लाइफ पेंटिंग्स दिखाऊंगी, जिसमें मैं आपको ये बताऊंगी कि चित्र में मैक्सिमम चीज़ें, जो आपका स्टिल लाइफ है उसमें मैक्सिमम चीज़ें रखेंगे तभी एक स्टिल लाइफ जो है वो एक अच्छा बन पाएगा। ठीक है, तो ये भी मैं आपको बताऊंगी। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे संयोग का उद्देश्य, संयोग का क्या उद्देश्य है। ठीक है, तो इसमें हम लोग ये पढ़ने जा रहे हैं। संयोग का तात्पर्य चित्र में आकर्षण को बिखराव से बचाना है। ठीक है, मैंने बताया था कि अगर आपने कोई गर्ल बनाई है, ठीक है, उसमें पूरे पार्ट्स बनाए हैं, तो आपको एक चीज़ों का ध्यान रखना है। आइज़ है एक निश्चित लाइन में बनी होनी चाहिए, ऊपर नीचे नहीं होनी चाहिए। फिर उसके बाद नोज़ बनी होनी चाहिए, तो वो भी एक निश्चित आकार में बनी होनी चाहिए। तो ये इन सब चीज़ों के बिखराव को ध्यान में रखते हुए हमें चित्र का संयोजन करना है। तो इसमें यही बात बताई गई है। साधारणतया प्रत्येक संयोजन का एक ध्येय रहता है, यानी कि एक उद्देश्य रहता है, चाहे वह कोई कल्पना चित्र हो या कल्पना चित्र, यानी कि आप एक इमेजिनेशन Drawing बना रहे हैं, यानी कि सोच लिया कि एक मटका ले जाती हूँ, मुझे लड़की बनाना है, बस आपने सोचा है, उसकी कल्पना की है, आप उसे बना रहे हैं। ठीक है, तो इसे आप कल्पना चित्र भी कह सकते हैं, इमेजिनेशन पेंटिंग, अथवा व्यक्ति चित्र, ठीक है, या फिर कोई व्यक्ति चित्र हो। नवीन आकार एवं रंग संयोजन है। चित्र के प्रयोजन को मुख्यतः तभी प्रभाव की जा सकती है जब संयोजन में अनेक आकर्षण केंद्र न हो, यानी कि यानी कि पोल स्टार या पथ प्रदर्शक केंद्र ना हो। ठीक है, तो ये मैं आपको दिखा दे रही हूँ कि मैक्सिमम चीज़ें रखनी चाहिए मुझे। ये स्टिल लाइफ है जो आपके सिलेबस में है, देख लीजिए। ये बीए फर्स्ट ईयर का सिलेबस है, सॉरी ये बीए फर्स्ट ईयर के सिलेबस में पेंटिंग्स हैं। ठीक है, ये तो स्टिल लाइफ ही है, इस टाइप से ये सामने रख के बनाई जाती हैं। ठीक है, एक मिनट, अब इसको आप देख लीजिए, इसमें मैक्सिमम चीज़ें ही रखी गई हैं, इसमें मैक्सिमम चीज़ें रखी गई हैं, तभी ये जो चित्र है वो पूर्ण रूप से अच्छा बन पाएगा। ठीक है, यदि ये चीज़ें एक बिखराव में रख दी जाएं, कुछ एक इधर रख दी जाए, कुछ बहुत सारी दूर रख दी जाए, ठीक है, यहाँ पे इसके पास में ना रख के यहाँ पे रख दी जाए, मतलब कि इसके टच में कोई सारी चीज़ें ना रखें स्पॉट के, तो क्या होगा, ये एक चित्र का बिखराव हो जाएगा, उसमें एक यूनिटी नहीं दिखाई देगी। जब हम स्टिल लाइफ बनाएंगे तो उसमें यूनिटी नहीं दिखाई देगी, सारी चीज़ें बिखरी हुई नजर आएंगी। इसलिए चित्र में संयोग का भी होना बहुत आवश्यक है। दूसरा स्टिल लाइफ देखिए आप लोग, ये आपका दूसरा स्टिल लाइफ है। इसमें भी देख लीजिए किस टाइप से यूनिटी दिखाई गई है। देख लीजिए, ये बॉटल रखी है, फिर इसके सामने जस्ट कप रख दिया गया है, ठीक है। यदि सामने ना रख के इधर रख दिया जाता, इधर, तो ये एक स्टिल लाइफ ठीक से नहीं बन पाता, ठीक है। इधर कैटल रखी हुई है और इसके जस्ट सामने एक बड़ा सा स्पून रखा हुआ है। तो इसमें एक हम लोगों ने संयोग देखा है कि क्या संयोग है। इसी प्रकार से जब हम कागज़ पर ये चित्र बनाएंगे तो ऐसी ही यूनिटी हमें दिखानी पड़ेगी उसमें भी। इसीलिए जो जब आप स्टिल लाइफ बनाते हैं तो उसमें एक मेज़रमेंट भी लेते हैं कि किस टाइप से हम उसमें पेज में बना सके। तो एक परफेक्ट हमें मेज़रमेंट लेना होता है अपने कागज़ में बनाने के लिए, ठीक है, तभी एक यूनिटी ठीक से दिखती है। इस टाइप से ये आपको स्टिल लाइफ बनाने होंगे आगे चलकर, मैं आपको सिखाऊंगी किस टाइप से बनाने हैं। तो चलिए फिर से चलते हैं संयोजन के सिद्धांत की तरफ, सॉरी संयोग की तरफ। अतः अनेक चित्रों का समूह श्रेष्ठ संयोजन नहीं हो सकता है। मैंने आपको ये चीज़ बताई कि अनेक चित्र, यदि अनेक सारी चीज़ें रख दी जाए तो समूह श्रेष्ठ नहीं हो सकता है, ठीक है, संयोजन का। तो इसके अंतर्गत यही था। अब हम लोग आगे पढ़ेंगे संयोग की सापेक्षता। संयोग की सापेक्षता के बारे में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। अब हम लोग संयोग की सापेक्षता और चित्र में संयोग निर्धारण के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। संयोग की निरपेक्षता, आकार का एक गुण होते हुए भी संयोग निरपेक्ष नहीं है। आकार के विभिन्न भाग होते हैं और उन समस्त भागों का आपसी संबंध होता है, ठीक है। जैसे कि रूप का पूर्ण निर्धारण किया जाता है। यदि आकार के सभी तत्व एक से नहीं हैं तो उनमें भिन्नता केवल संख्या ही रह जाएगी, तो यह संयोग एक रास्ता में बदल जाएगी। ठीक है, तो संयोग की सापेक्षता से चित्रकला के अंतर्गत यह तात्पर्य है। अब हम लोग नेक्स्ट पढ़ेंगे चित्र में संयोग निर्धारण। चित्र में संयोग निर्धारण। चित्र में प्रयुक्त विभिन्न आकृतियां जब किसी अनुभूत क्रम से संबंधित होती हैं तो संयोग का भाव सृजन होता है। यह क्रम साधारणतया संकेत भी हो सकता है और अत्यंत जटिल भी। चित्र में संयोग सृजन का सबसे सरल ढंग एक जैसी आकृतियों की आवृत्ति करना है, परंतु यह आकर्षण रूप का सृजन नहीं कर पाता है। ठीक है, तो ये था चित्र संयोग के निर्धारण के अंतर्गत। तो अब हम लोग संयोग का जो सिद्धांत है, संयोग सिद्धांत है, उसके बारे में पढ़ चुके हैं। अब इसके बाद हम लोग सामंजस्य के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो वो हम लोग नेक्स्ट वाली क्लास में पढ़ेंगे। Thank you student.